Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी गणित की Worksheet करने वाले हैं। Worksheet का नंबर है बच्चों 26, 25 October की आपकी Worksheet है। देखिए बच्चों, मैंने आपको कहा था कि मेरे चैनल पे व्लॉग की वीडियो डलने वाली है, तो बच्चों वो डिले इसलिए है एक दो दिन क्योंकि कोरियर जो मैंने आपका गिफ्ट मंगाया था वो अभी आया नहीं है। वैसे उन्होंने कहा था कि सैटरडे तक आ जाएगा, जो मैंने कोरियर का डिटेल्स देखी थी, पर अभी नहीं आया जो आप लोगों का गिफ्ट था नेक्स्ट वाला। ठीक है, तो सभी बच्चे प्लीज़ एक दो दिन का और वेट कर लीजिए कि जैसे ही वो कोरियर आएगा मैं उसकी भी अनबॉक्सिंग डाल के वो ऐड कर दूंगा उस व्लॉग में। ठीक है, जिससे आप लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सको और जीत सको। और जीतता वही बच्चा है जो डेली मेरे चैनल से वीडियो करता है, डेली मेरे चैनल से Worksheet करता है, वीडियो को पूरी देखता है और 10 फ्रेंड के साथ शेयर करता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया गया आपका गणित का Class 7 Worksheet का नंबर बच्चों 26 और डेट है आपकी आपकी 25 October. ठीक है, इसमें प्रायिकता बताई गई है। उफ, मौसम आज इतना गर्म है, शायद बारिश होगी या नहीं होगी। देखो इसमें इसने क्या लगा दिया, एक प्रायिकता लगा दी कि बारिश हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। तो कितनी संभावना है, मेरी सहायता करें। देखिए ऊपर दिए गए चित्र को देखिए, अपना अवलोकन कीजिए। प्रिय छात्रों, हमने दैनिक जीवन में बहुत सी घटनाएं घट रही हैं, कुछ घटनाएं घटित होना निश्चित है।
8400400400 ये नंबर सभी बच्चे याद कर लें। चाहे आपका मैथ का डाउट हो, फिजिक्स का डाउट हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, किसी भी सब्जेक्ट का डाउट हो, उसका क्वेश्चन जानने के लिए, तुरंत सॉल्यूशन पाने के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज करें 8400400400 पे नंबर को ऐड करें और क्वेश्चन का photo खींचें, फिर उसे crop करें। crop करने के बाद इस नंबर पे send करें। तुरंत 6 सेकंड में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। Class 6 से लेकर 12th, IIT, NEET, CBSE board and any other board के कोई भी डाउट जानने के लिए 8400400400 Doubtnut App को डाउनलोड करें और तुरंत इसका सॉल्यूशन।
कुछ का होना असंभव है, कुछ घटित भी हो सकती है और नहीं भी। जो घटनाएं घटित होती हैं या नहीं हो सकती है उन्हें घटित होने की संभावना बनी रहती है। आइए इसे समझते हैं। देखिए यहाँ पे जो आपका टेबल दी गई है नेक्स्ट, ये सभी आपको बनानी है। तो आप ऐसे लिखोगे टेबल नंबर 1। ठीक है, टेबल नंबर 1 लिखकर आपको ये पूरी टेबल बनानी है क्योंकि ये आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। ठीक है, सबसे पहले आप लिखोगे क्रश, फिर आप लिखोगे घटना, फिर आप लिखोगे लिखे कि यह होगा या नहीं। देखो इसमें जो टिक का मतलब है ये है कि ये होगा, ठीक है, ये संभव है, मतलब ये निश्चित है। और इसमें जो क्रॉस का निशान लगा हुआ है ये है कि ये असंभव है, ये नहीं हो सकता। ठीक है, और इसमें जो हो सकता है लिखा है इसका मतलब कि ये चीज़ हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। ठीक है, तो देखिए सूर्य पूर्व से उदय होता है, तो बच्चों आपको पता है ये तो संभव है, ये निश्चित है, इसे कोई नहीं बदल सकता। तो ये आप कर दोगे टिक, ठीक है, फर्स्ट आपने किया, ठीक है। चींटी का आकार चूहे से बड़ा होता है, तो बच्चों ये एकदम असंभव है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई चींटी चूहे से बड़ी हो जाए, ठीक है। रविवार के बाद शुक्रवार आता है, नहीं बच्चों रविवार के बाद क्या आता है, सोमवार आता है, तो इन्होंने ये भी गलत बताया है, असंभव है ये, ठीक है। अगला मैच भारत जीतेगा, बच्चों ये हो सकता है, आप लिखोगे इसमें हो सकता है, ठीक है। आप चलते हैं देखो नेक्स्ट पे आपको दिया गया है, इसमें ऐसी फॉर्मूला बताया किसी घटना के घटित होने या ना होने की संभावना को उस घटना की प्रायिकता कहते हैं। प्रायिकता में आ जाएगा अनुकूल परिणामों की संख्या, संभावित परिणामों को कुल संख्या। नीचे दी गई तालिका को भरें, ठीक है। क्रंश गतिविधि, अनुकूल परिणामों की संख्या, देखिए ये आपको समझनी है, मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपके जेब में कितने सिक्के हैं, चार, ठीक है, कोई एक का, कोई दो का, कोई दस का, कोई पाँच का, ठीक है। तो ये सिक्के हैं और वो जेब में रखा है, टोटल कितने सिक्के हैं आपने लिख दिया चार, ये आपके क्या हो गए, नीचे हो गए परिणामों की संख्या, ठीक है। फिर आपने उसमें हाथ डाला, कोई एक सिक्का निकाल लिया, कोई भी मान लो दस का हाथ में आ गया, तो उसकी क्या हुई, दस आने की प्रायिकता कितने में से हुई, चार में से, तो ये आपका हो गया, जितने आए वो ऊपर, जितने टोटल हो वो नीचे आ जाते हैं। तो ऐसे ही देखो बताया गया, यदि आप एक सिक्का उछालोगे तो बच्चों सिक्का उछालने में क्या होता है, एक हेड होता है एक टेल होता है, ठीक है। तो ये कितने हो गए टोटल, दो हो गए, यहाँ पे दिया गया, ठीक है। अब आएगा क्या, सिर्फ एक आएगा, ये तो हेड आएगा, ये टेल आएगा, तो ये आपका वन हो गया। तो आपने देखा कितने ईजी तरीके से आप लोग समझ गए, वन बाय टू इसका संयोग हो गया, ठीक है। और इसमें से कोई आपको एक एक लिख देना, मतलब जो हेड या टेल में से कोई भी आप क्या क्या हो सकता है, ठीक है। तो यदि आप एक पासा फेंकते हैं, देखो पासे में आपके छः फेस होते हैं, ठीक है, तो छः के टोटल नंबर कितने हो गए बच्चों, छः हो गए, ठीक है। आने की प्रायिकता क्या है, एक बार में तो बच्चों एक ही चीज़ आएगी, या तो वन आएगा, टू आएगा, तो एक आएगा, ठीक है। हमने सिक्स ऐसी लेट कर लिया। यदि लाल हरे पीले की तीन लाइट, तीन कलर की लाइट है, तो बच्चों देखो क्या होगा, एक ही लाइट आ सकती है, ठीक है। तो टोटल कितनी होगी, थ्री, और आउटकम कितना होता है वन, तो आपने ग्रीन लाइट को संभावित परिणाम बता दिया, ठीक है। तो उसमें कुछ भी बता सकते हो आप लोग। अब देखो मेन आ जाते हैं आपके क्वेश्चन आंसर पे। सभी बच्चों को क्वेश्चन नंबर एक नोट डाउन करना है। लिखिए कि क्या निम्नलिखित घटनाएं निश्चित, असंभव या संभव है, ठीक है। तो देखिए तुम कल बड़े हो जाओगे, ठीक है, इसमें दिया गया तुम कल बड़े हो जाओगे, ये आपको बताना है। तो देखो इसमें क्या हो सकता है, अब आपको बताना है एक निश्चित है, असंभव है, संभव है, ठीक है। तो बच्चों ये क्या है आपका, निश्चित है, ऐसा नहीं हो सकता कि आप बड़े ना हो, तो ये आपका निश्चित आ जाएगा, इसके अंदर आप लिख दोगे निश्चित।
ठीक है बच्चों, ये आपका निश्चित हो गया। एक सिक्का फेंकने पर आपको पट मिलेगा। ये बच्चों क्या बोला इसने, ये इन्होंने कहा अगर आप एक सिक्का फेंकोगे तो आपको क्या मिलेगा, पट मिलेगा। तो बच्चों संभव है, हो सकता है, ठीक है, पट भी आ सकता है, तो ये चीज़ संभव है। ठीक है, आपने लिख दिया संभव है। एक पासा फेंकने पर आपको आठ प्राप्त होंगे। तो बच्चों पासे में आठ होते ही नहीं है, ठीक है, पासे में एक से छः तक नंबर होते हैं, तो ये आपका असंभव आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। एक पासा एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो देखो एक छः से बड़ी संख्या प्राप्त करना, छः से बड़ी संख्या, तो बच्चों छः से बड़ी संख्या जब होती ही नहीं है आप क्या प्राप्त करोगे, तो इसमें आपका जीरो आ जाएगा। ठीक है, ये जीरो आंसर आ गया। अब सेकंड, एक और छः के बीच की संख्या प्राप्त करना। देखो मान लो एक, एक के बाद क्या आता है बच्चों, दो तीन चार पाँच, तो कितने संख्या हुए, चार। तो चार आपका कितने में से आ रहा है, टोटल कितने नंबर पासे पे होते हैं, छः। तो जब आप इसे कट करोगे दो दूनी चार, दो तिया छः, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, टू बाई थ्री प्रायिकता है इसकी। ठीक है, एक पासे पर तीन प्राप्त करना, देखो एक पासे पर तीन, तो बच्चों आप एक बार उछाला आपने, मान लो तीन आ गया, तो वो कितने आउटकम्स में से आया, मतलब टोटल कितने थे, छः थे, और आ, कितना आ सकता था, एक बार में आ सकता है। ठीक है, तो ये आपका वन बाय सिक्स हो गया। अब चलते हैं थर्ड पे। जब एक स्पिनर को एक बार घुमाया जाता है, निम्नलिखित की प्रायिकता प्राप्त कीजिए। देखिए सबसे पहले आप काउंट करें इसमें टोटल कितने हैं, one two three four five six seven eight nine, मतलब इसमें नौ है टोटल आउटकम। ठीक है, तो एक प्राप्त करने की संख्या बच्चों एक बाय नौ होगी, सिंपल सी, क्योंकि एक नहीं बच्चों एक दो बार दिया गया, ये चीज़ देखने की है, एक दो बार दिया गया तो बच्चों दो आ जाएगी इसकी, तो कितना आ जाएगा टू बाय नाइन, तो इसका आंसर हो गया टू बाय नाइन। ठीक है, ये आंसर इसमें ब्रैकेट में लिख दिया मैंने। ठीक है, अब देखिए सेकंड, संख्या तीन प्राप्त करना, मैं यहाँ पे बता देता हूँ, संख्या तीन देखिए एक दो तीन, तो आप इसमें क्या लिख दोगे तीन बाय नाइन, तो जब इसे कट करोगे तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तो बच्चों एक बाय तीन आंसर आ जाएगा इसका। ठीक है, अब थर्ड को देखें, संख्या पाँच प्राप्त करना, देखो पाँच एक दो, तो आपका दो बाय नाइन आ गया। ठीक है, तो बच्चों ये आपकी Worksheet थी जो मैंने आप लोगों को कंप्लीट करा दी है, और सभी बच्चे पार्टिसिपेट जरूर करेंगे। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से सुजीत सिंह चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जैसे ही वीडियो डलने वाली है एक दो दिन के अंदर, जो स-, जो बच्चे एक्टिव होंगे मेरे चैनल पे, जो डेली Worksheet करते होंगे और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते हैं और वीडियो को पूरी देखते हैं, तो बच्चों आप अपना ये चांस मिस, मिस मत करना, सभी बच्चे उसमें पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। इसलिए सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।